मेरी सिक्योरिटी तो होली के अगले दिन ही विड्रा हो गई थी। होली वाले दिन मैंने मुख्यमंत्री को फोन किया था विश करने के लिए। मैं आमतौर पे होली, दिवाली, जो भी हमारे फेस्टिवल्स हैं, तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके साथ मेरे संबंध है, मैं उनको विश करता हूं। तो मैंने मुख्यमंत्री को होली वाले दिन विश करने के लिए फ़ोन किया था, होली की मुबारकबाद देने के लिए। और जब मैंने मुबारकबाद दी तो मैंने उनसे कहा, मैं बोले आप ज़्यादा व्यस्त होंगे, मैंने तो केवल आपको होली की विश के लिए फ़ोन किया था। तो मुख्यमंत्री का आगे से जवाब था कि हमें तो आप लोगों ने खाली कर दिया है। मैंने कहा भी खाली तो आपके जो निर्णय थे सरकार के, केंद्र की सरकार के और आपके, उसकी वजह से खाली बैठ गए। अब आप कहीं जा करके कार्यक्रम नहीं कर सकते, क्योंकि आपने ऐसे तीन कृषि के काले कानून बना दिए जिससे हर आदमी आज आपका विरोध करता है, चाहे वो किसान है, व्यापारी है, कर्मचारी है, क्योंकि सब लोगों का संबंध खेती के साथ है, इसलिए आपका विरोध है, इसलिए आप खाली हो गए। आगे से मुख्यमंत्री का रवैया बदल गया, बहुत अहंकार के साथ मुझे कहा, कहने लगा कि आप लोगों को भड़काते हो। तो मैंने कहा भड़काने का काम तो आपने कर रखा है, आप रोज कार्यक्रम बनाते हो, रोज उनको चैलेंज करते हो कि हम फलानी जगह आ रहे हैं, हम फलानी जगह आ रहे हैं। तो कहने लगा नहीं कि आप टोल के ऊपर गए थे, मकड़ौली टोल पे, मैं होली से दो दिन पहले वहां जाके आया था, क्या आप वहां गए थे और आप वहां लोगों को भड़का करके आए? मैंने ध्यान दिया, मैंने कहा उससे पहले पंजाब के एमएलए के साथ लोगों ने उसके कपड़े उतारने का काम किया था और वहां इस बात पे चर्चा हुई, तो मैंने उनसे पूछ लिया लोगों से भी हरियाणा के अंदर कोई बीजेपी का, जेजेपी का एमएलए मंत्री आपको मिल जाए तो क्या करोगे? तो कहने लगे कि पंजाब ने एक विकेट गिराया, हम एक नहीं डेढ़ गिराएंगे, हम उससे भी ज्यादा बुरी करेंगे। तो मैंने कहा, कहा लोग वाकई इस इतना गुस्से में है, मैं कहा कि अगर कोई आपका बिना सिक्योरिटी के, बिना फोर्स के चला गया तो बहुत बुरी हालत कर देंगे तुम्हारी। मैं कहा आगे से मुख्यमंत्री मुझे कहने लगा कि शायद आपको पता नहीं है, मतलब दूसरे अंदाज में बोल रहा था और कह रहा था कि जो कोई भड़काता है उसके खिलाफ भी सरकार जो है सख्त कार्रवाई कर सकती है।
मैंने फिर मुख्यमंत्री को ये बात कही, मैं कहा मैंने तो विश करने के लिए फोन किया था। आगे से फिर मुख्यमंत्री मुझे कहता है कि आपके खिलाफ ये सख्त कार्रवाई हो सकती है। मैंने मुख्यमंत्री को कहा, मैं बोला मैं तेरी सख्त कार्रवाई का इंतजार करूंगा। मुझे आज 20 दिन हो गए इंतजार करते हुए, अब तक तो कुछ हुआ नहीं। आपसे कहूंगा कि आप जाकर के मुख्यमंत्री से पूछो तो सही कि क्या खाली धमकी देनी जानता है या कुछ करना भी जानता है। अगर मुख्यमंत्री का इतना ही बड़ा डोल है तो फिर वो मेरे खिलाफ सख्त कार्रवाई करे। उसने कोई पत्रकार को तो हो सकता है अंदर दे दिया हो, उसने हो सकता है किसी किसान नेता को पकड़ के अंदर दे दिया हो। अभय सिंह के खिलाफ जिस दिन कोई सख्त कार्रवाई करने की मुख्यमंत्री कोई इस तरह की कार्रवाई करेगा तो शायद एहसास भी हो जाएगा उस कार्रवाई करने पे। और तो कोई जोर चला नहीं, मेरी सिक्योरिटी विड्रा कर ली। उसने ये सोचा कि मैं इसकी सिक्योरिटी विड्रा कर लूंगा तो ये लोगों के बीच में नहीं जाएगा। उसको ये पता ही नहीं है कि मैं तो सारी उम्र बिना सिक्योरिटी के लोगों के बीच में गया हूँ। मेरी कोई सरकार की सिक्योरिटी से थोड़ी कोई काम चल रहा है। मेरे पास तो मैं एक फ़ोन हरियाणा में अगर आज वीडियो कॉल करके कहूँ भी मुझे 1000 बच्चों की ज़रूरत है तो मेरी ख्याल 1000 की जगह लाखों की संख्या में लोग आ जाएंगे। सिक्योरिटी की तो इनको ज़रूरत है बेचारों को, जिन्होंने इस तरह के निर्णय ले लिए। आज लोग जो है इंतज़ार कर रहे हैं इन सब का बैठ करके। मैं तो किसी टोल पे रात को 12 बजे भी जा सकता हूँ, मैं तो किसी धरने पे भी रात को 12 बजे जा सकता हूँ, लेकिन ये बिना सिक्योरिटी के मेरी ख्याल अपने घर से बाहर भी नहीं निकल सकते, किसी पार्क में सैर करने भी नहीं जा सकते। जो कल तक तो ये कहता था किसान कहाँ है, आज उसको भी पता लग गया किसान है। आज एहसास हो गया कि नहीं हो गया? आज किसानों के हितैषी होने की बात करते हैं। अगर किसान के हितैषी हैं और चौधरी देवीलाल के नीतियों को बढ़ाना चाहते हैं, चौधरी देवीलाल के दिखाए रास्ते पे चलने की बात करते थे, तो फिर आज भी समय इस सरकार से समर्थन वापस लेकर के बाहर आ जाना चाहिए। अगर किसान की बात करते हैं, किसान के हमदर्द हैं, तो फिर ये कदम जरूर उठाना चाहिए। किसान के हमदर्द नहीं, ये गिरोह है अब की बार लुटेरों का इस सरकार में, जो दोनों हाथों से प्रदेश को लूटने में लगे। सरकार तो केवल अखबार में बयान दे रही है। सरकार की ये जिम्मेवारी बनती है कि अगर कोई हमारे यहाँ लेबर करने आए तो उसको सरकार पे इतना भरोसा होना चाहिए, चाहे वो किसी भी स्टेट का है, उसको ये भरोसा प्रदेश की सरकार पे होना चाहिए कि भाई तुम्हारी जान माल हर चीज़ की हिफाजत इस सरकार की जिम्मेवारी है। वो तो प्रवासियों की नहीं, उनको तो प्रदेश के लोगों की चिंता नहीं है। इसीलिए तो रोज प्रोग्राम बना करके अपने और लोगों को उकसाने का काम करते हैं, लोगों को लड़ाने का काम करते हैं, कहीं फोर्स से लोगों को दबाने की कोशिश की जा रही है। इस कोरोना की महामारी को इसका कोई इलाज ढूंढने की बजाय इसको बढ़ावा दे रहे हैं, फैला रहे हैं। कौन कर रहा है कार्यक्रम आज? आज कौन कार्यक्रम कर रहा है प्रदेश के अंदर? इन्हीं के लोग कर रहे हैं। तो कोरोना का बढ़ावा कौन दे रहा है? किसान जो बॉर्डर पे बैठा है बैठा है। अब तो किसानों की महापंचायत भी नहीं हो रही, किसान तो खेत में काम में लगा हुआ है, आज वो तो अपनी कटाई में लगा हुआ है। लेकिन ये उस महामारी को बढ़ावा देने के लिए जगह जगह इनका अध्यक्ष जाता है, जगह जगह इनके एमएलए मंत्री घूमने की कोशिश कर रहे हैं। अगर ये इतने तकड़े हैं तो पंद्रह मई के बाद फिर प्रदेश में कहीं प्रोग्राम बना के दिखाना ना, लोग एन तसल्ली बैठा देंगे। अब तो मजबूरी है किसानों की कि किसान बेचारा खेत में जाए कि इनका विरोध करने आए। पंद्रह मई को एन खाली हो लेगा, उसके बाद देखें कहीं कार्यक्रम करके फिर मुख्यमंत्री, डिप्टी चीफ मिनिस्टर सारे जाए तो सही, इनका बहम काट देंगे अच्छी तरह से। अब इनको ये गलतफहमी होगी कि किसान थोड़ी संख्या में आ रहा है, और ये यूं सोचते होंगे कि किसान कहीं बेचारा ज़्यादा दिन इस आंदोलन को चला चला के थक नहीं गया। यूं पता नहीं है वो एक ऐसी एक्सरसाइज करके आएगा कि थारा आयरन बिल्कुल ठीक तरह से बहम काट देगा। अब जिस ढंग से पीछे इन्होंने एक योजना बनाई थी कि इस कोविड की बीमारी के बहाने से फोर्स लगा करके किसान को जबरदस्ती यहां से उठा लेंगे, अब इनको इस बात का एहसास हो गया। इनके पास जो रिपोर्ट आई है, आईबी की रिपोर्ट है, इनकी सीआईडी की रिपोर्ट है, इनकी और इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनकी रिपोर्ट है, उसमें उन्होंने साफ तौर पे सरकार को लिख करके दे दिया कि अगर तुमने छोटी सी भी कहीं जबरदस्ती करने की कोशिश करी तो बहुत बड़ा अंजाम उस चीज़ का तुम भुगतोगे।
और अंजाम भी ऐसा होगा कि आप लोगों ने कहीं सपने में भी नहीं सोचा होगा। तब जाकर के इन्होंने अपने आप को उससे विड्रा किया और अब सफाई दे रहे हैं रोज कि हम तो किसान से रिक्वेस्ट करते हैं, उससे जबरदस्ती नहीं करना चाहते। इन्होंने जबरदस्ती करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। आज भी किसान को उकसाने के लिए जहां मुख्यमंत्री कोविड की बात करता है, हरियाणा की बात जैसे प्रधानमंत्री मन की बात करता है, वैसे मुख्यमंत्री भी आजकल हरियाणा की मन की बात करता है। मतलब जो प्रधानमंत्री करे मुख्यमंत्री अपने हिसाब से कुछ नहीं करता, जो प्रधानमंत्री करता है वैसे मुख्यमंत्री करने लग गए। और मैंने इसकी वो सुनी थी मुख्यमंत्री जी की, उसमें बारी बारी से कोविड को लेकर के बड़ी चिंता जाहिर कर रहे थे। अगर इतनी चिंता मुख्यमंत्री को है तो फिर मुख्यमंत्री के मंत्रिमंडल के लोग जो है, उसकी पार्टी के विधायक है, उसकी पार्टी के संगठन के लोग हैं, वो फिर जाकर के किस लिए जगह जगह कार्यक्रम करते हैं, किस लिए लोगों को भड़का रहे हैं, किस लिए कोरोना को बढ़ावा देने के लिए लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं, किस लिए आज प्रधानमंत्री, इनका होम मिनिस्टर, इनका राष्ट्रीय अध्यक्ष, इनके अनेकों मंत्री जो हैं बंगाल में जाकर के चुनाव की जनसभाएं कर रहे हैं। अगर चिंता है तो फिर उनको, लोगों को कैसे बचाया जाए, इसके लिए कार्यक्रम रद्द करने चाहिए और कार्यक्रम रद्द करके लोगों की चिंता करनी चाहिए। चिंता करने की बजाय स्वयं जो है, जहां इस कोरोना की बीमारी को बढ़ावा दे रहे हैं, वहीं लोगों को उकसाना चाहते हैं, लोगों को आपस में लड़ाना चाहते हैं। आज की घटना है, कुरुक्षेत्र के अंदर एक पत्रकार जो एनडीटीवी से संबंध रखता है, जो लोगों के सामने सारा दिन सच्चाई देश के अंदर क्या हो रहा है उस चीज को अपने चैनल से दिखाता है, जिसका हिंदुस्तान ने विश्व के स्तर पे लोगों को आज अगर यहाँ के कोई चैनल पे भरोसा और विश्वास है, नेशनल लेवल के चैनल पे, तो मेरे ख्याल दो चार चैनल ऐसे हैं जिन पे भरोसा किया जा सकता है, जिनमें एक चैनल एनडीटीवी भी है। उसका एक रिपोर्टर कहीं इनके अध्यक्ष के कार्यक्रम में रिपोर्ट करने, रिपोर्टिंग करने के लिए गया था, उसके साथ बदतमीजी करी गई और उस बदतमीजी से आज कुरुक्षेत्र के सारे पत्रकार जो धरने पे बैठे हैं।
अब तो ये लोग जो हैं पत्रकारों के साथ भी जो कहीं इनकी पोल खोलने का काम करता है उसके साथ भी बदतमीजी पे उतर आए। ये सरकार तो आज जो आज हरियाणा में सत्ता में बैठे लोग हैं वो लोगों की सेवा करने की बजाय आज तानाशाह रवैया अपने बैठे हैं, आज अहंकारी हो चुके हैं। आज लोगों के अंदर कैसे अपनी ताकत, सरकारी ताकत का इस्तेमाल करके लोगों को दबाने की कोशिश की जा रही है। जगह जगह कार्यक्रम बना करके हजारों हजारों पुलिस के लोगों को ले जा करके कहीं इस प्रजातांत्रिक प्रणाली को दबाना और कुचलना चाहते हैं। इन सब के लिए आज अगर इस प्रदेश में कोई जिम्मेवार है तो प्रदेश की मौजूदा सरकार है। आज कोरोना अगर हमारे प्रदेश के अंदर बढ़ा है, अगर ये महामारी आज पिछले वर्ष की तुलना में दो गुना को भी पार कर चुकी है, हमारे पिछले साल में तीन हजार और कुछ केस मैक्सिमम थे, आज हरियाणा में छह हजार से ज़्यादा केस हैं। और जिस ढंग से इन्होंने कार्यक्रम बना रखे हैं, जिस ढंग से ये जाते हैं, जिस ढंग से आज कहीं कमरों में बैठ करके मीटिंग करते हैं, मुझे उससे लगता है कि महामारी और ज़्यादा बढ़ जाए। इसके लिए भी ये जिम्मेवार हैं। जहाँ इस महामारी के लिए जिम्मेवार है, वहीं उसके साथ साथ आज किसान को जिस ढंग से लूटने का काम हो रहा है, इस सरकार में जहाँ पीछे धान का घोटाला हुआ, शराब का घोटाला हुआ, जहाँ रजिस्ट्री का घोटाला हुआ, जहाँ गेहूं का पिछला घोटाला हुआ, वहीं अब नए तरीके से हजारों करोड़ का एक नया घोटाला गेहूं का आज होने जा रहा है। मेरे ख्याल हरियाणा प्रदेश के अंदर एक लाख मैट्रिक टन गेहूं जो है, पचास लाख मैट्रिक टन गेहूं आई है ना अब तक, तो पचास लाख ही हो रही है। एक करोड़ के लगभग, एक करोड़ मैट्रिक टन के लगभग गेहूं आती है। एक लाख मैट्रिक टन का मतलब है कि एक करोड़ मैट्रिक टन का मतलब हो गया कि पचास किलो का एक बैग है, तो टोटल कितने बैग हुए हैं?
ज्यादा होंगे तो 40 करोड़ रुपया तो एक एक बैग में भी खा गई है। 2 रुपया एक, एक किलो गेहूं ज्यादा ले रहे हैं तो 2 रुपए की होगी कि नहीं होगी गेहूं? 20 रुपए की होगी गेहूं, है? तो 400 करोड़ का घोटाला बनता है। उसके अलावा लिफ्टिंग के मामले में आपके जो बारदाना है उसमें वो अलग से है, हजारों करोड़ रुपए का घोटाला है। अगर इसकी भी जांच हो तो मुझे लगता नहीं है कि मुख्यमंत्री तक इसकी आंच ना आए। आज भी मैं अखबार में पढ़ रहा था, 300 अधिकारी है रेवेन्यू डिपार्टमेंट के, और आपके उनमें कुछ अधिकारी है शहरी निकाय डिपार्टमेंट के भी, जिनके बारे में कहा जाता है कि इन्होंने रजिस्ट्री के मामले में बहुत बड़ा घोटाला किया, जो सेवन ए जो बना उसकी अनदेखी करके रजिस्ट्रियां हुई और 50,000 से ज़्यादा रजिस्ट्री है। सरकार उनके खिलाफ कार्रवाई करने की बजाय उनको बचाने में लगी हुई है। एसीएस की रिपोर्ट जो है 3 महीने पहले सरकार को सौंप दी गई थी, अब तक किसी एक अधिकारी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं। अगर ये कहते हैं कि हम भ्रष्टाचार को खत्म करने, हमारी सरकार का संकल्प है कि हम भ्रष्टाचार खत्म करेंगे, तो फिर उन 300 अधिकारियों को तुरंत सस्पेंड करना चाहिए था और उनके खिलाफ जो मुकदमे बढ़ने चाहिए थे, क्योंकि ये तो सीधा-सीधा रिश्वत का मामला है। घोटाले का मतलब रिश्वत ली गई है, पैसे का लेन देन हुआ है। उनके खिलाफ पर्चे दर्ज करने चाहिए थे, उनको जेल में बंद करना चाहिए था ताकि उससे आगे अधिकारियों को सीख मिलती। लेकिन उनके खिलाफ कार्रवाई करने की बजाय ये तो छूट दे रहे हैं अब आगे और कि कोई भी अधिकारी कितना भी बड़ा भ्रष्टाचार कर ले, हमारी सरकार उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं करेगी। आज तक मुख्यमंत्री 2 रिपोर्ट सार्वजनिक नहीं कर सका। शराब घोटाले की वो रिपोर्ट भी उसके पास है और दूसरी जो है रजिस्ट्री घोटाले की। दोनों अगर सार्वजनिक करता है तो इसकी सरकार में मौजूदा मिनिस्टर भी और इसके पिछले जो मिनिस्टर हैं वो भी इसके अंदर शामिल पाए जाते हैं।